VK MISHRA PRESENT। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जय माता दी, जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आइए आज जानते हैं चैत्र नवरात्रि में माता दुर्गा के नौ रूपों का पूजन किया जाता है। जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ माता के स्वरूपों का पूजन करते हैं, सच्ची श्रद्धा के साथ उनका वंदन करते हैं, व्रत करते हैं और दुर्गा सप्तशती का पाठ कथा श्रवण करते हैं, उन्हें हर प्रकार से सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है और माता उनके ऊपर अपना सदैव कृपा बनाए रखती है। आइए आज जानते हैं चैत्र नवरात्रि में माता दुर्गा के तीसरे दिन का पूजन। माता दुर्गा के तीसरे स्वरूप का नाम Mata chandraghanta है। आइए जानते हैं chandraghanta Mata की महिमा के बारे में। बोलिए प्रेम से chandraghanta Mata की जय। नवरात्रि के तीसरे दिन माता दुर्गा के तीसरे स्वरूप माँ चंद्रघंटा का पूजन किया जाता है। Mata chandraghanta के मस्तक पर घंटाकार के अर्धचंद्र हैं। यही कारण है कि इन्हें चंद्रघंटा कहा जाता है। माँ का वाहन सिंह है। इनका शरीर स्वर्ण के समान उज्जवल है, कांतिमान है। माँ के दस हाथ हैं और सभी में उन्होंने अस्त्र और शस्त्र लिए हुए हैं। युद्ध के लिए सिंहारूढ़ा माँ चंद्रघंटा हमेशा ही तत्पर रहती है। साथ ही जो ध्वनि उनके घंटे से निकलती है वो असुरों को भयभीत करने वाली है, असुरों का संहार करने वाली है। अगर कोई भी साधक Mata chandraghanta की उपासना करता है तो उसे आध्यात्मिक एवं आत्मिक शक्ति की प्राप्ति होती है। मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि के तीसरे दिन Mata chandraghanta की साधना की जाती है और दुर्गा सप्तशती का पाठ किया जाता है। ऐसा करने से व्यक्ति को यश, कृति एवं सम्मान की प्राप्ति होती है। दुर्गा माँ के तीसरे स्वरूप माँ कुष्मांडा में बेहद सौम्यता और शांति है। अगर व्यक्ति इनकी आराधना करता है तो उसे निर्भयता और वीरता समेत सौम्यता और विनम्रता की प्राप्ति होती है। साथ ही मुख, नेत्र तथा संपूर्ण काया में कांति गुण भी प्राप्त होता है। व्यक्ति का स्वर अलौकिक माधुर्य हो जाता है।
माँ के आगमन से वातावरण में सुख व शांति का संचार हो जाता है। कहा जाता है कि जो माँ चंद्रघंटा का साधना करता है उनके शरीर में दिव्य प्रकाश युक्त सतत विकिरण होता है। चंद्रघंटा माता को स्वर की देवी भी कहा जाता है। माथे पर घंटे के आकार का चंद्र होने के कारण उन्हें चंद्रघंटा कहा जाता है। सिंह पर सवार माँ असुरों और दुष्टों का संहार करती है। माता अपने भक्तों की सभी इच्छाओं को पूर्ण करती है। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।